Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ अदरक और लहसुन का पेस्ट बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, ginger garlic पेस्ट, जो लंबे समय तक आप स्टोर कर सकते हैं, बना के आपको ख़रीदना नहीं पड़ेगा। जिस मौसम में ये सब चीज़ें महँगी आए उस समय आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने 100 ग्राम अदरक ली है और 200 ग्राम लहसुन को छील लिया है, अदरक को भी छील लिया है। ये ये देखिए, जो हमारी लहसुन है इसको ये हम ग्राइंडर में डाल लेंगे। ये और ये 200 ग्राम लहसुन है, 100 ग्राम अदरक लिए, देखिए इसको भी छील लिया है, इसको भी डाल लेंगे। और इसमें हम ज़्यादा समय तक चले इसके लिए हम नमक का यूज़ करेंगे। ये मैंने देखिए खाने वाले चम्मच के हिसाब से तीन चम्मच नमक डाला है। नमक डाल रहे हैं तो जब आप खाना बनाइएगा तो उस समय ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि सब्ज़ी में नमक उसी अंदाज़ से डालिएगा, क्योंकि इसमें नमक ज़्यादा रहता है, जिससे ये लंबे समय तक चल सके। ये देखिए डाल दिया, इसे हम ग्राइंड कर लेंगे, मिक्सी में पीस लेंगे अच्छी तरीके से, आसानी से पिस जाएगा बिना पानी वानी डाले। इस तरीके से आप बिल्कुल बारीक पीसना है। इस तरीके से आप जिंजर और गार्लिक दोनों का अलग अलग पेस्ट भी बना सकते हैं। साथ में तो मैंने आपको बना के ही दिखाया है और ये लंबे समय तक चलेगा। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसको स्टोर आपको फ्रीज़र में करना है। और सब्ज़ी बनाते समय आप ये ध्यान रखिएगा कि इसमें नमक ज़्यादा है तो आप नमक अपने अंदाज़ से डालिएगा। ये देखिए हमारा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। सो मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा।